नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 6 मार्च दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। खाटू श्याम जी में बाबा श्याम के फाल्गुनी लक्खी मेले की तैयारियों व कानून व्यवस्था को लेकर एडीजीपी विशाल बंसल ने खाटू श्याम जी का निरीक्षण किया। एडीजीपी ने 11 दिनों तक चलने वाले लक्खी मेले को शांतिपूर्वक संपन्न कराने के लिए अधिकारियों से वार्ता की और आवश्यक दिशा निर्देश दिए। एडीजीपी ने रिंगस से खाटू श्याम जी आने वाले दर्शन मार्ग का निरीक्षण करते हुए बावन बिग्गा में बनी सरकारी पार्किंग का निरीक्षण भी किया। इस दौरान सीकर आईजी सत्येंद्र सिंह, पुलिस अधीक्षक भुवन भूषण यादव ने अगवानी कर मेले में की गई अब तक की व्यवस्थाओं की जानकारी दी। एडीजीपी बंसल ने श्याम नगरी में आने वाले लाखों वाहनों को पार्किंग में खड़ा करने, शाहपुरा रोड होते हुए वापस भेजने और आपात स्थिति में अतिरिक्त पार्किंग की व्यवस्था करने का सुझाव अधिकारियों को दिया। उन्होंने कहा कि श्रद्धालुओं को असुविधा नहीं होनी चाहिए। राजस्थान में एसआई भर्ती परीक्षा 2021 पेपर लीक मामले में एसओजी ने अब तक कुल 16 लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें से 14 ट्रेनी एसआई हैं, वहीं दो की अभी जांच की जा रही है। एडीजी एसओजी वीके सिंह ने प्रेस वार्ता में बताया कि पेपर लीक जयपुर के हसनपुरा में शांति नगर स्थित परीक्षा केंद्र Ravindra Bal Bharati senior secondary school से हुआ था। मामले में अभी तक सेंटर सुप्रिंटेंडेंट राजेश खंडेलवाल की गिरफ्तारी हुई है। आरोपी को कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया है। वहीं इससे पहले कृषि मंत्री Kirori Lal Meena special operation group office पहुंचे। पुलिस एसआई भर्ती में पेपर लीक कर पास होने के मामले में उन्होंने एसओजी के अधिकारियों से बात की। किरोड़ी लाल ने कहा, एडीजी एसओजी वीके सिंह ने भर्ती परीक्षा को रद्द करने की बात पर कहा है कि आप सरकार में हैं, आप अपने स्तर पर इस परीक्षा को रद्द करने का प्रयास करें। करौली जिले में विवादित भूमि से फसल कटाई की एवज में पच्चीस हजार रुपये की रिश्वत लेते पटवारी को एसीबी की टीम ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। आरोपी मासलपुर तहसील के डांडा रासव क्षेत्र का पटवारी राम सहाय कुशवाहा है। एसीबी की टीम ने आरोपी को मंडरायल रोड स्थित डीटीओ ऑफिस के पास से गिरफ्तार किया है। एसीबी निरीक्षक जगदीश भारद्वाज ने बताया कि डांडा पटवार क्षेत्र के गाजीपुर गांव निवासी एक युवक ने दी शिकायत में बताया कि आरोपी पटवारी गांव में स्थित विवादित भूमि पर खड़ी सरसों की फसल को काटने के एवज में पचास हजार स्वयं के लिए और पचास हजार रुपये तहसीलदार के लिए मांग रहा है। बाद में आरोपी तीस हजार रुपये की रिश्वत राशि पहले तथा शेष बाद में लेने पर सहमत हुआ। परिवादी ने आरोपी पटवारी को रुपए लेने मंडरायल रोड पर बुलाया, जहां एसीबी की टीम ने आरोपी पटवारी को रंगे हाथों दबोच लिया। हरियाणा के झज्जर के गांव माठुंडी में एक दर्दनाक हादसे में एक स्कूल के तीन छात्रों की मौत हो गई, जबकि एक छात्र घायल है। हादसा बाइक व पिकअप गाड़ी की आपसी टक्कर से हुआ है। मृतक छात्रों के शवों को बहादुरगढ़ के नागरिक अस्पताल पहुंचाया गया है। पुलिस हादसे को लेकर छानबीन कर रही है। घायल छात्र को निजी अस्पताल में दाखिल करवाया गया है।
बहादुरगढ़ क्षेत्र में हुए सड़क हादसे में मृतक छात्रों की पहचान अजीत, सुजीत व कपिल के तौर पर हुई है, जबकि मोहित को गहरी चोट आई है। अजीत व कपिल बारहवीं के छात्र थे और आज उनका हिंदी विषय का पेपर था। मृतक अजीत और सुजीत मूल रूप से बिहार के हैं, जो कई सालों से अपने माता पिता के साथ गांव माठोंडी में रह रहे थे। तीसरा मृतक कपिल माठोंडी गांव में अपने मामा के घर पर रह रहा था। चारों छात्र गांव माठोंडी के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल में पढ़ते हैं। एक साथ तीन छात्रों की मौत से पूरे गांव में मातम पसरा है। राजधानी जयपुर में बाल सुधार गृह की दीवार में छेद कर 20 बाल अपचारी भाग गए। बाल अपचारियों के भागने का पता चलने पर प्रशासन में हड़कंप मच गया। सूचना पर ट्रांसपोर्ट नगर थाना पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने बाल अपचारियों की तलाश शुरू की और देर रात दो को पकड़ लिया। पुलिस ने बताया कि घटना सेठी कॉलोनी स्थित बाल सुधार गृह की है। इसको लेकर पहले भी सचेत किया गया था। घटना की जानकारी मिलने पर commissioner Biju George Joseph, additional commissioner Kunwar Rashtradeep मौके पर पहुंचे। कमिश्नर ने बताया कि भागे हुए बाल अपचारियों में अधिकतर वह शामिल हैं जो 12 फरवरी को भाग गए थे। Police bus stand, railway station सहित अन्य जगहों पर उनकी तलाश कर रही है। पुलिस आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों को भी खंगालने के साथ ही भागे हुए बाल अपचारियों के घर पर मैसेज भिजवाया है। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से कृषि विभाग में कृषि अधिकारी के 25 पदों पर भर्ती के लिए कल यानी 7 मार्च से आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन 5 अप्रैल की रात्रि 12 बजे तक किए जा सकेंगे। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार्य नहीं है। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। शैक्षणिक योग्यता, वर्गवार वर्गीकरण, आवेदन प्रक्रिया एवं अन्य जानकारी संबंधी विस्तृत सूचना आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। भर्तियों की परीक्षा तिथि व स्थान के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। संस्कृत शिक्षा विभाग में छह विषयों के सीनियर टीचर के कुल तीन सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती के लिए 6 फरवरी से आवेदन जारी है। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आज 6 मार्च 2024 की रात 12 बजे तक किए जा सकेंगे। इनमें हिंदी, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, संस्कृत और गणित विषय शामिल हैं। अलवर जिले में चाइनीज माल सस्ते दाम में खरीदने का लालच एक शख्स को महंगा पड़ गया। शख्स ने लालच में आकर तिरालीस लाख रुपए गंवा दिए। पुलिस ने बताया कि यूको बैंक के सामने खैरथल निवासी रविंद्र कुमार ने रिपोर्ट दी है कि उसकी हार्दिक अग्रवाल निवासी वार्ड बारह आदर्श कॉलोनी खैरथल से दोस्ती थी। पाँच जुलाई 2023 को हार्दिक अग्रवाल खैरथल रेलवे स्टेशन पर मिला। उसने एक मुनाफे वाले बिजनेस के बारे में बताया। छह जुलाई को हार्दिक अग्रवाल घर आया और उसने बताया कि चाइना से गिफ्ट एंड गैजेट्स कम रेट में खरीद करते हैं और उसे सोशल मीडिया पर पेज बनाकर बेचते हैं। इसमें 50 से 80 प्रतिशत तक मार्जिन होता है। वह झांसे में आ गया। इस तरह आरोपी ने उससे तिरालीस लाख रुपए ले लिए। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
उदयपुर पुलिस के हेड कांस्टेबल पर एक महिला ने रेप का आरोप लगाते हुए हिरणमगरी थाने में मामला दर्ज करवाया है। महिला ने हेड कांस्टेबल पर तलाकशुदा होने का झांसा देकर शादी करने, दुष्कर्म और मारपीट सहित अन्य गंभीर आरोप लगाए हैं। महिला ने एसपी को दिए परिवाद में कहा कि 27 नवंबर 2022 को उसकी बहन घर से लापता हो गई थी। हिरणमगरी थाने में इसकी गुमशुदगी दी। जांच हेड कांस्टेबल दिनेश पटेल कर रहा था। उसने जांच के बहाने मोबाइल नंबर लिए और फोन व मैसेज करने लगा। खुद को तलाकशुदा बताकर पिछले साल जोधपुर के आर्य समाज में शादी कर ली। इसके बाद दुष्कर्म किया। महिला चार माह की गर्भवती हो गई। उसके साथ मारपीट कर सोने चांदी के जेवर व नकदी छीन ली। वहीं मामले में हेड कांस्टेबल दिनेश पटेल का कहना है कि यह महिला उनकी पत्नी है। उसके लाइन में तैनात कांस्टेबल रमेश से अवैध संबंध है। इधर रमेश ने महिला को बहन जैसा बताते हुए आरोपों को गलत बताया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। अलवर जिले में बुआ की बेटी की शादी में आए चचेरे भाइयों को ट्रैक्टर ने टक्कर मार दी। हादसे में एक भाई की मौत हो गई, वहीं दूसरा गंभीर रूप से घायल का इलाज जारी है। शादी के घर में मातम छा गया। मृतक घर का इकलौता बेटा था। घटना अलवर के पास जालूकी थाना अंतर्गत मोडिया गांव की है। परिजनों के अनुसार 18 वर्षीय जीतू जाटव और नवल दोनों चचेरे भाई हैं। जीतू बड़ौदा मेव के कदमन बास से और नवल खेड़ली सैयद से बुआ की बेटी की शादी में जावली गांव आए थे। दोनों जलूकी में बाइक से घूमने के लिए निकल गए। यहां इन्हें एक ट्रैक्टर ने टक्कर मार दी। दोनों घायलों को गोविंदगढ़ सीएचसी अस्पताल ले जाया गया, जहां दोनों को अलवर के लिए रेफर कर दिया। वहीं जीतू की मौत हो गई और नवल का इलाज जारी है। घटना के बाद घर में मातम छा गया। लोकसभा चुनावों को लेकर भाजपा की दूसरी सूची इसी सप्ताह जारी हो सकती है। राजस्थान में अभी 10 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा बाकी है। उम्मीदवारों का नाम तय करने के लिए अगले एक दो दिन में दिल्ली में बीजेपी की केंद्रीय कोर कमेटी की बैठक होनी है। इस बैठक में पैनल तैयार करने के बाद उसे सीईसी बैठक में चर्चा की जाएगी। माना जा रहा है कि 8 मार्च को सीईसी की बैठक होगी। सूत्रों के मुताबिक भाजपा सीईसी की बैठक में एक से दो दिन बाद भाजपा दूसरी सूची जारी कर देगी। श्रीगंगानगर से निहालचंद मेघवाल, भीलवाड़ा से सुभाष चंद्र बहेकड़ा और जयपुर शहर सीट से रामचरण बोहरा मौजूदा सांसद हैं। इन्हें पार्टी फिर से प्रत्याशी बना सकती है। अजमेर से बीजेपी पूरा प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया को प्रत्याशी बना सकती है। दिया कुमारी के उप मुख्यमंत्री बनने से राजसमंद सीट पर भी बीजेपी को नया चेहरा उतारना पड़ेगा। यहां से पूर्व नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर का नाम पैनल में भी गया है।